नमस्कार, मैं अजीत और आप देख रहे हैं OpIndia. बकैत कुमार की नई रिपोर्ट के नए संस्करण के साथ हाजिर हूँ और आज बात करेंगे 20 अप्रैल यानी कल जो है Ravish Kumar का जो प्राइम टाइम आया था, मूलतः बात उसी पे होगी कि वहाँ पे ऐसा लग रहा था पूरा अगर आप आपने देखा होगा चीन वाला, चीन को कैसे रवीश ने डिफेंड किया है। और एक बार जब मैंने देखा तो फिर मैं चेक करने गया कि क्या NDTV का मालिकाना हक जो है उसमें कुछ बदलाव आ गया क्या, क्या ये चीन के किसी कंपनी के पास चला गया क्या, या एफडीआई तो नहीं कर दिया, बावजूद इसके कि सरकार ने भी कहा कि इन्वेस्टमेंट करने से पहले केंद्र सरकार से उन्हें परमिशन लेना पड़ेगा। मालिकाना हक में कोई बदलाव वहाँ पे था नहीं। अभी भी प्रणय रॉय ही जो कई तरह के आर्थिक हेरफेर के मामले में जो अभी भी एक्यूज्ड हैं, अभियुक्त बने हुए हैं। और उसके बाद फिर Ravish Kumar का आप देखेंगे किस सीरियसनेस के साथ, और वो फ्लेयर नहीं था बोलने का। हो सकता है कि घर में रह रहे हैं और उन्हें आइडिया नहीं है कि घर से प्राइम टाइम होता कैसे है, तो रुक रुक कर बोल रहे हैं। या फिर ये हो सकता है कि कुछ चीज़ें जो सहजता से आप बोल नहीं सकते, तो वो जब बोलना पड़ता है और कोई और आपकी स्क्रिप्ट लिखता है, कहीं और से स्क्रिप्ट आती है, तो फ्लो जो है टूटता है, बहाव जो है विचारों का। इसमें अब इससे पहले कि मैं Ravish Kumar के चीन कनेक्शन पे या चीन का प्रवक्ता क्यों बन गया है NDTV, उस पे अगर बात करें, उससे पहले मैं अपनी एक एक निजी कहानी आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा कि करीब साढ़े तीन साल मैंने चीनी कंपनियों के साथ काम किया। एक चीता मोबाइल है जो बहुत बड़ा स्टार्टअप था। आप लोगों के फ़ोन में जो क्लीन मास्टर, बैटरी डॉक्टर, इस तरह के एंड्रॉयड में सॉफ्टवेयर होते हैं, वो वही कंपनी बनाती थी। लगभग एक साल का टर्नओवर उनका 6000 करोड़ या इसी तरह से कुछ था, और दुनिया का one of the most valuable startup था वो, ठीक है। वहाँ पे काम किया और उसके बाद काम किया बाइट डांस में, जो अभी टिकटॉक को ऑन करती है और वीवा वीडियो, वीगो वीडियो, इस तरह के ऐप्स हैं, हेलो ऐप जो है वो बनाती है। चूँकि नॉन डिस्क्लोज़र एग्रीमेंट होता है कंपनी और उनके एम्प्लॉय के साथ, तो मैं बहुत ज़्यादा उनके कार्यप्रणाली के बारे में नहीं बात कर सकता, क्योंकि ये एक नैतिक रूप से भी एक घटिया काम है। और लेकिन मैं ऊपर ऊपर आपको चीनी कंपनियों, जैसे मेरे एक मित्र हैं, वो चीन कई बार जाते रहते हैं, वहाँ काम भी करते हैं वो कम, अपने काम के सिलसिले में, तो उनसे भी बातचीत हुई है। मैं भी चीन गया हूँ और चाइनीज़ लोगों से कई बार मेरी बातचीत हुई है। प्लस प्रकाशन इंडस्ट्री से, साहित्य से जुड़ा हुआ हूँ, तो वहाँ पे कैसे दखल दे रहे, इन सारी बातों पे मैं आपके दो तीन मिनट लेना चाहूँगा।
चीनी लोग जो होते हैं, अभी जो अभी के दौर में, क्योंकि इनके पास पैसा बहुत ज़्यादा है और अब इनका मुख्य उद्देश्य है कि कैसे ये नैरेटिव को कंट्रोल करें। अपने कंट्री में तो कंट्रोल कर ही रहे हैं कि कौन क्या बोलेगा। नहीं, मेरी एक मित्र थी, वहीं बीजिंग की ही बात बता रहा हूँ, उसके गले पे एक निशान था कटे हुए का। हमने पूछा तो मतलब बहुत पूछने के बाद उसने बताया कि एक बार उसने ब्लॉग लिख दिया था गवर्नमेंट के अगेंस्ट और अगले दिन उसे गायब कर दिया गया। चाकू यहाँ पे रख के हल्का सा काट के उसे निशान दे के छोड़ा गया कि अगले बार लिखोगे तो मिलोगे नहीं। ठीक है, हम उस देश के बारे में बात कर रहे हैं। और चीन के बारे में आपको पता है कि इन्फॉर्मेशन का फ्लो वहाँ पे कैसा, वहाँ अपना सर्च इंजन, अपना Twitter का कॉपी है, अपना Facebook का कॉपी, हर एक चीज़ उनका कम्प्लीटली कंट्रोल्ड बाय गवर्नमेंट है। मतलब सरकार पब्लिक क्या सोचेगी, क्या उसे सोचना चाहिए, उसे कहाँ पूजा करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, धर्म फॉलो करेगा, हर चीज़ में सरकार की दखलंदाजी होती है। ऐसे कंट्री को Ravish Kumar जो है क्लीन चिट दे रहे हैं, ठीक है। और इससे जब आप बात करेंगे, ये कंपनी जब आती है भारत में अपना व्यवसाय करने के लिए, मान लीजिए कि एक ऐप बनाने आ रहे सोशल मीडिया का, ये क्या करते हैं कि किसी बड़ी कंपनी को सर्वे का जिम्मा दे देते हैं कि आप जाके देखिए कि भारत में सोशल मीडिया में क्या कंजम्पशन हो रहा है, ठीक है। क्योंकि इन्हें भाषा समझ में नहीं आती, अंग्रेज़ी भी इनकी काफ़ी ख़राब होती है, मतलब बेयरली कुछ ही लोग अंग्रेज़ी बोलते हैं। उसमें क्या होता है कि कई बार ये उन सोर्सेज पे रिलाई करते हैं जो इन्हें कुछ भी लिख के दे दे, ये लोग मान लेते हैं। उसी में क्या हुआ कि न्यूज़ ऐप चलाती थी ये कंपनी और उसमें 10-10 साल के एक्सपीरियंस वाले लोग, 20-20 साल के एक्सपीरियंस वाले लोग, हमारे जो बॉस थे वो इंडियन थे, उन लोगों से उस सोसाइटी की समझ या हमारा अनुभव जो है मीडिया को लेके कि भारत में क्या चलता है, खासकर वर्नाक्यूलर लैंग्वेजेस में, क्षेत्रीय भाषाओं में, हम अपने इनपुट्स जितनी भी बार देते थे, चाइनीज मैनेजमेंट बस हाँ बैल की तरह वो गर्दन ऐसे ऐसे हिलाएगा, सुनेगा, लेकिन उसको फॉलो कभी नहीं करेगा। फॉलो किसको करेगा? जो उसको किसी सर्वे कंपनी ने, इंटरनेशनल कंपनी ने बताया हो कि भारत में मीडिया इस तरह से काम करता है। फर्स्ट हैंड नॉलेज का नहीं करना, उनको कोई बड़ी कंपनी बताएगी उस हिसाब से। दूसरी बात ये एक और सुनी थी कि चाइना जो है अपने लिटरेचर को, चाइनीज़ किताबों का ट्रांसलेशन करवाना चाहता है हिंदी में और अलग-अलग क्षेत्रीय भाषाओं में। ये भी मेरी एक प्रकाशन में कलीग हैं, उन्होंने मुझे बताया था कि वो लोग अच्छा खासा पैसा दे रहे हैं चीनी साहित्य को अनुवाद करवाने के लिए हिंदी में, पंजाबी में, बंगला में, उड़िया में।
आप ये सोचिए कोई कंट्री क्यों इन्वेस्ट करना चाहेगा, अपने लिटरेचर को क्यों पुश करना चाहता है? वो चाहता है कि उसकी एक अच्छी छवि बने लोगों के बीच, क्योंकि भारत में चीन को लेकर कोई अच्छी छवि नहीं है, ये हम सब जानते हैं। चीनी सामान के बारे में हम जानते हैं कि कैसा होता है, किस तरह का होता है, प्लस लोकतंत्र जैसी कोई व्यवस्था वहाँ पे है नहीं और ऑलमोस्ट डिक्टेटरशिप है। तो इस तरह की बातों को लेके अगर देखा जाए कि अब कोरोना के संदर्भ में आप देखिए कि चीन की भद पिट रही है, यूरोप, अमेरिका, सब लोग लगातार चीन के ऊपर जो है हमला बोल रहे हैं कि तुमने ये क्यों कंटेन नहीं किया या जल्दी क्यों नहीं हमें बताया। इन्फॉर्मेशन बहुत लेट से चीन ने दिया था, लेकिन रवीश के हिसाब से इन्फॉर्मेशन लेट नहीं दिया था। सारी बातों पे चर्चा करेंगे। यहाँ पे क्या हो जाता है कि रवीश जैसे लोग जो है चीन का एक टूल बनते हुए दिखते हैं। मैं ये एक्सप्रेसिटली नहीं कह सकता क्योंकि ये इलीगल होगा कहना अगर मैं ये कहूँगा कि रवीश ने पैसे खाए हैं, NDTV को पैसा किसी ने दे दिया। नहीं, वो आपकी मति पर निर्भर है कि आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, क्योंकि मेरे पास इस बात को साबित करने के लिए कोई सबूत नहीं है कि रवीश ने चीन से पैसे खाए। मैं ये साबित नहीं कर सकता, ठीक है। तो मैं इस तरह की बात बोल ही नहीं सकता, मुझे बोलना भी नहीं चाहिए। मैं सिर्फ ये आपको बताना चाहूँगा कि कोरोना के समय में बाकी जगहों पे आप देखेंगे कि यूरोप में इंग्लिश मीडिया को कंट्रोल करना या जो लेफ्ट लीनिंग मीडिया है यूएस का, उसको कंट्रोल करना बहुत आसान है। खास करके उन जगहों पे जहाँ पे राइट विंग वाले जो हैं पावर होल्ड करते हैं, जैसे ट्रंप हो गया या बाकी जगहें, यूके हो गया, यूरोप में कई जगह, ठीक है। यहाँ पे क्या है कि ट्रंप ने ज्यों ही कहा कि ये चाइनीज वायरस है, कुछ दिन ये चला था, उसके बाद आपने देखा होगा कि उसकी अपनी ही मीडिया उसके अगेंस्ट टर्न हो जाती है कि ये रेसिस्ट है। रेसिस्ट कैसे है? जो चीज़ जहाँ से ओरिजिनेट होती है उसका नाम उसके साथ लगता है। स्पेनिश फ्लू होता है, निपा वायरस होता है, ब्राज़ील का जिका होता है, मतलब इस तरह के वायरस जहाँ से भी ओरिजिनेट होते हैं उसका नाम लगता रहा, ये कन्वेंशन रहा है। तो चाइनीज़ वायरस उसमें या वुहान वायरस कहने में क्या दिक्कत है? इन सब चीज़ों को मैनेज करने के लिए इंग्लिश मीडिया तो मैनेज हो गई। भारत में क्या है कि सरकार ने आज तक इस तरह का कोई कोई ना तो इंडिकेशन दिया, ना डायरेक्ट ना इनडायरेक्ट कुछ नहीं बोला। भारत के लोग खुद ही चाइना को गरिया रहे हैं। अब यहाँ के सिचुएशन को मोल्ड करने के लिए, थॉट प्रोसेस में चीन की अच्छी छवि बनाने के लिए दो तीन बातों का भारतीय मीडिया में, खास करके हिंदी मीडिया में आना ज़रूरी है। वो इसलिए ज़रूरी है ताकि ये आपको बताया जा सके कि देखो चीन ने जो है कंटेन कर लिया, कंट्रोल कर लिया वायरस को, क्योंकि चीन सबसे पहले वहाँ से ओरिजिनेट हुआ तो और चीन ने एक्ट किया उसके अगेंस्ट और तीन महीने में जाके वहाँ पे कंट्रोल में आ चुका था, ठीक। उसके बाद आपको बताया जाएगा कि अरे सबसे ज़्यादा तबाही तो वहीं पे मची, वहीं पे लोग मरे, तो वो खुद क्या करेगा, इस तरह की बातें। और ये कि चीन ने कुछ छुपाया है, इन तीन चार बातों पे खूब डिस्कशंस हो रहे हैं और हिंदी में और बाकी क्षेत्रीय भाषाओं में चीन को खूब गाली पड़ रही है। इसको कंट्रोल करने के लिए आपको प्रोपेगेंडा का टूल चाहिए। फिर आप जाएंगे, आप चीनी हैं तो मैंने बताया कि चीन वाले क्या करेंगे, वो किसी सर्वे एजेंसी के पास जाएंगे कि बताओ भारत में जो है हिंदी में कौन सबसे बड़ा इन्फ्लुएंसर है, कौन आदमी जो है इस तरह की बातें कर रहा है, कौन जो है किसकी बातें सुनी जा रही हैं। अब वहाँ बैठा आदमी बोल देगा उसको जो मन में समझ में आएगा। और चाइनीज लोगों को सही इन्फॉर्मेशन भी नहीं देते क्योंकि पैसा वो लोग खूब देता है और सर्वे घर में बैठ के लोग कर देते हैं, या फिर इंटरनेट से आप पुल कर लेंगे कि कौन विश्वसनीय है, कोरा पे जाके आप देख लेंगे तो उसको दिखा होगा कि फलाना वेबसाइट और फलाना चैनल विश्वसनीय है, हिंदी में इसको ज़्यादा लोग सुनते हैं, तो वहाँ पे NDTV का नाम या Ravish Kumar का नाम आ जाता है। और उसके बाद आप देखेंगे कि Ravish Kumar जो है एक पूरा शो जो है कम से कम उसका आधा हिस्सा बड़े ही तल्लीनता से उसका पूरा पक्ष रखते हुए चीन का, उसी के शब्दों में जैसे कि फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन हो, पूरा बचाव करते हुए बताता है रवीश कि कैसे चीन को ब्लेम करना, हर वो कंट्री ही ब्लेम कर रही है जिसका सिस्टम फेल कर चुका है और उसको एक एक चाहिए कि किसी के ऊपर ब्लेम डाला जाए। तो शुरू करते हैं कि कैसे ये सब शुरू हुआ। अब है कि रवीश कह रहे हैं कि यूरोप में लगभग एक लाख के करीब लोग मरे हैं, तो वहाँ से एक थ्योरी निकली चाइना बैशिंग की कि चीन वालों को जो है बैश किया जाए। और उसके बाद रवीश जो है चलाते हैं उन तीन चार राष्ट्राध्यक्षों के बयान चलाते हैं और उसमें बताते हैं कि ये ये थ्योरी है कि चीन से जो है वायरस निकला है, उसको ब्लेम करो। ये थ्योरी है कि चीन से वायरस निकला है, वुहान से वायरस निकला है, सबसे ज़्यादा लोग वहाँ पे इन्फेक्टेड हुए थे शुरू में, सिटी को लॉकडाउन किया, चीन ने खुद माना है कि वहाँ चमगादड़ खाने से वायरस निकले हैं, क्योंकि उस उसने तमाम थ्योरी जो दी थी कि मिलिट्री आने से हुआ और इटली में फैल रहा था पहले से, सारा ध्वस्त किया जा चुका है। इस पर भी मैं विस्तार से बात करूंगा, एक वीडियो मैंने इस पर बनाया है कि चाइना की सारी थ्योरीज कैसे गलत हैं, ठीक है। तो इस पे जो है कि बोल रहा है रवीश कि चीन ने जो है यूरोप को एक थ्योरी चला रहा है कि चाइना को बैश करने से हो जाएगा, और वहाँ जो है जर्मनी का एक अफवाहबाज अखबार है, उसने एक फर्जी बिल बना के दे दिया। फर्जी बिल नहीं था, उसमें उसने पूरा लॉजिक एक्सप्लेन किया है कि जर्मनी को टूरिज्म सेक्टर में, फलाना सेक्टर में किस तरह की आर्थिक हानि हुई है, और उसके बाद उसने एक एक लेखा जोखा थोड़ा सा अप्रोक्सीमेशन के साथ उसने दिया है। तो जब चाइना के कारण नुकसान हो रहा है, वहाँ से वायरस निकला है, तो इसको इसको थ्योरी कह के डिसमिस कैसे कर सकते हो और अखबार को अफवाहबाज कैसे करते? अफवाहबाज तो तुम हो रवीश, बकैती में मतलब तुम बकैतबाज हो, अफवाह अफवाहबाज तो कहना थोड़ा मतलब लेवल तुम्हारा बढ़ाना हो जाएगा। उसके बाद जो है रवीश का अगला लॉजिक ये था कि खबरों का अकाल पड़ चुका है। मैं नहीं मानता कि खबरों का अकाल पड़ा हुआ है, हर तरह की खबरें आ रही हैं, चाहे पॉजिटिव हो नेगेटिव हो। भारत में तो कम से कम नहीं पड़ा है अकाल, बाकी जगहों पे पड़ा होगा, बाकी जगहों की मीडिया को मैं एक्सेस नहीं करता, लेकिन भारत में खबरों का अकाल नहीं पड़ा है। इसलिए ये सब कहना, ये ये सब बिल्कुल फर्जी बात है कि खबर खबरों के अकाल के समय में जो है हम कुछ भी चला रहे हैं और हमें ब्लेम करने के लिए कुछ चाहिए। और उसमें फिर रवीश आगे बोलता है कि कई दुश्मन बनाए जाएंगे ऐसे समय में और उन्हीं में से एक दुश्मन चीन है, और बात करते करते तबलीगी जमात की भी बात कर देता है रवीश, ठीक है। और इसी प्रोग्राम में रवीश आगे बताता है आगे बताता है कि भारत सरकार ने अभी तक ब्लेम नहीं किया है, लेकिन खुद बोलने लगता है कि तबलीगी जमात को ब्लेम किया जा रहा है। दोनों बात खुद है, विरोधाभासी बात है। तो इस पे अगर आप देखें कि क्या वाकई में हम ब्लेम कर रहे हैं, ब्लेम करना कब होता है या दुश्मन बनाना कब होता है, जब आप उसको तथ्यों के हिसाब से गलत साबित कर दें कि नहीं तबलीगी जमात का इसमें कोई लेना देना नहीं। कल ही मैंने डेटा आपके साथ शेयर किया कि अगर तबलीगी इवेंट नहीं होता तो डबलिंग टाइम जो है, ये ये सारा डेटा मैंने कल शेयर किया है, जिस डबलिंग टाइम के बारे में रवीश बाद में बात भी करता है इसी शो में कि भारत ने कितने अच्छे से काम किया है। और तबलीगी वाला जो काल था उनतीस मार्च से छः सात अप्रैल तक, उसमें डबलिंग टाइम जो है, मतलब आज 100 है, 200 होने में कितना समय लगेगा उसको डबलिंग टाइम कहते हैं कि तीन दिन बाद डबल हो जाएगा, चार दिन बाद होगा छः, मतलब ये जितना लंबा खींचेगा उतना बेहतर परफॉर्मेंस होता है कोरोना को रोकने में। तो उसमें जो है हमने देखा कि तबलीगी वाला जो इवेंट होता है तो छः दिन से पाँच जाता है, चार जाता है, तीन तक चला जाता है, फिर चार और पाँच पे स्टेबल होता है। और उसके बाद फिर जब तबलीगी का आइडेंटिफिकेशन हो हो जाता है, मोर और लेस सरकार जो कंट्रोल कर लेती है उसको, तब जो है वो कंट्रोल में आता है और अब साढ़े सात आठ के लगभग जा चुका है। तो तबलीगी का डायरेक्ट इफेक्ट पड़ा है, एशिया के कई देशों में पड़ा है, मलेशिया में पड़ा है, वहाँ का तो लगभग मतलब एक टाइम में था कि तीस परसेंट, तीस से चालीस परसेंट तक जो है मलेशिया के के लोग जो है उसमें से एक ही मस्जिद से जहाँ तबलीगी मरकज हुआ था वहाँ पे सेरी पटलिंगम पटालिंग करके मस्जिद था, वहाँ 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 का है। तो ये आप का के डिसमिस नहीं कर सकते हैं कि दुश्मन बनाया गया। नहीं भाई, वो फैक्ट है, वो रिपोर्ट किया गया कि वहाँ से है, उसको तुम सिंगल सोर्स कह लो या जो भी पॉलिटिकली करेक्ट होने होने के लिए कह लो, लेकिन ये बात एक सत्य है, प्रमाणिक सत्य है कि भारत में तबलीगियों ने लॉकडाउन को एक्सटेंड करने में बहुत बड़ा हाथ निभाया है, वरना भारत में, भारत अभी और भी बेहतर स्थिति में होता। लेकिन वही है कि रवीश जो है इस पर भी खेल गया कि नहीं, कहीं ये जो है सरकार अपनी नाकामी को छुपाने के लिए या मीडिया में खबरों का अकाल है, इसलिए जो है एक एक नया दुश्मन तो क्रिएट नहीं किया जा, नहीं, दुश्मन कोई क्रिएट नहीं कर रहा है। अब जो है चीन के प्रवक्ता का बयान चलाया रवीश ने उसी शो में, और वो बयान नहीं, वो प्रॉपर प्रोपेगेंडा है जिसको ट्रांसलेट करके रवीश ने चलाया क्योंकि वो अंग्रेज़ी में था। और चीन का प्रोपेगेंडा जो है उसी प्रोपेगेंडा का हिस्सा है जो इन लोगों ने कुछ समय पहले चलाया था जब इन पे ब्लेम लग रहे थे और काफ़ी मतलब सीरियस होके इन पे ब्लेम लगाया जा रहा है, जा रहा था। तब इन्होंने कहा था कि यूएस और चीन के बीच जो है मिलिट्री गेम्स हुए थे कुछ कंट्रीज में, और उसी समय यूएस में कुछ लोग फ्लू से मरे थे। उसका अगर टेस्ट किया जाए तो पता चलेगा वो कोविड से मरा था, और रवीश ने बता दिया कि वो कोविड से ही मरे थे, जबकि ऐसा है नहीं। ऐसा कोई कॉन्क्रीट या कंक्लूसिव प्रूफ नहीं है कि वहाँ जिस बीमारी से लोग मरे थे वो फ्लू था और वो फ्लू जो है वो कोरोना वायरस वाला था। ऐसा कहीं नहीं है, ये सिर्फ रवीश को पता है। और सिर्फ मिलिट्री की बात नहीं है, और जितने थ्योरीज इनके आए कि इटली से फैला है, वहाँ भी पता चला कि वुहान और मिलान के बीच जो है फ्लाइट्स बंद ही नहीं की गई थी। वहाँ के मेयर ने बताया, वुहान के मेयर ने, कि जाओ जिन, जिनजियांग नाम है उनका, कि जब तक चीन ने सात सप्ताह के बाद बताया दुनिया को कि कोरोना वायरस जैसी कोई चीज़ है, तब तक 50 लाख लोग, 5 मिलियन पीपल, वो वुहान शहर से बाहर जा चुके थे। सात सप्ताह। और आप कह रहे हैं कि चीन ने जो है समय रहते आगाह कर दिया फलाना ढिमका। चीन का इतिहास रहा है कि वो हमेशा सार्स को भी छुपाया था 2002 और 2003 में। सार्स जब फैल रहा था तो उसने तब भी छुपाया था। जनवरी 2019 में इनके ही मतलब लोगों ने, इन्हीं के वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी वालों ने बताया था कि एक ऐसा वायरस है, लोगों को कहो कि वो बैट्स ना खाएं। एक सवा साल पहले की ये रिपोर्ट है। उसके बाद 2007 में यूनिवर्सिटी ऑफ हांगकांग में एक स्टडी हुई थी, उसमें भी यही कहा गया था कि बैट्स को खाने से मना करना चाहिए, नहीं तो ये एक इम्पेंडिंग डिज़ास्टर है, आगे होगा कुछ और उस बर्बादी से हम उबर नहीं पाएंगे। अब दूसरी बात यहाँ पे एक और बात है कि रवीश तो ठीक है चाइनीज़ स्पोक्स पर्सन बन गए, लेकिन कुछ तथ्य को झुठलाया नहीं जा सकता। एक स्टडी है साउथहैम्पटन यूनिवर्सिटी की, आ, उसमें डॉक्टर शेंगजी लाई ने स्टडी की है। उसमें है कि अगर सात सप्ताह बाद जब चाइना बताता है, ठीक है कि ये वायरस आ गया, यही अगर चाइना ने एक सप्ताह पहले बता दिया होता तो दुनिया में छियासठ परसेंट कमी होती इस वायरस के संदिग्ध लोगों की, ठीक है। अगर दो सप्ताह पहले बता देता तो 86 परसेंट कम इन्फेक्टेड लोग होते। तीन सप्ताह पहले अगर बता देता तो 95 परसेंट कम लोग इन्फेक्टेड होते। आप समझ रहे हैं कि अगर चाइना सात सप्ताह नहीं चार सप्ताह बाद भी बता देता, मतलब एक महीना भी ले लेता, छुपाने की कोशिश की, नहीं छुपा, वायरस आउटब्रेक बढ़ता गया, तो भी 95 परसेंट कम केस होते। चीन ने ऐसा नहीं किया, इसलिए चीन हमेशा ब्लेम किया जाएगा, चाहे रवीश जितना भी जो है इस पे प्रपंच कर लें और प्रवक्ता बन जाए चीन के विदेश मंत्रालय के। खैर, अब रवीश जो मिलिट्री वाली थ्योरी जो ये चला रहा था, उस पर रवीश खुद बोल रहा है कि हालांकि चीन ने स्वयं भी यूएस मिलिट्री एक्सरसाइज की यूएस से आया है उस थ्योरी पे बोलना बंद कर दिया। जब चीन ने बोलना बंद कर दिया तो रवीश आप क्यों बोल रहे हैं इस बात को? वही बात है कि एक कुछ शब्द बोलकर रवीश जनमानस में ये बात सिर्फ छोड़ देना चाहता है कि जैसे उसने अनुराग मिश्रा बता दिया था शाहबाज खान को, दिल्ली राइट्स का जो शूटर था जिसने सात आठ बार गोली चलाई थी, उसे अनुराग मिश्रा बता दिया था कि सोशल मीडिया में ऐसा कहा जा रहा है कि वो अनुराग मिश्रा भी है, जब तक कि वो डिबंक हो चुका था चीज़, वो आदमी वो नहीं था। लेकिन वही है कि तब तक जो र्यूमर मिल है ना, जो अफवाहों का बाजार है, उसमें आपने एक शगुफा छोड़ दिया, वो जो है अब रवीश के भक्त जो है उसको चलाते रहेंगे, चमचे जो है चाटुकार लंपट लोग हैं वो चलाते रहेंगे, वो वो दोबारा उसका खंडन देखने नहीं आते हैं। जो एक ही बार इन सब सब चीज़ों को सुनता है और उसे सत्य मान के उसी हिसाब से बिहेव करने लगता है। तेरह मार्च की बात फिर रवीश पकड़ते हैं, ये भारत के ऊपर अब आ जाता है कि तेरह मार्च को वित्त राज्य मंत्री ने कहा था कि डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, इससे हमारा कोई नुकसान नहीं होगा।
और रवीश उसके बाद बोलता है कि ये लापर, लापरवाही की पराकाष्ठा है। अब आप ये सोचिए कि दुनिया भर में एक महामारी है और आपका, आपकी जो लीडरशिप है, वित्त मंत्रालय का कोई मंत्री है, वो क्या आके बोलेगा कि हम बर्बाद हो जाएँगे? वो तो ढाढ़स ही बताएगा ना, वो पॉजिटिव ही आउटलुक देगा कि नहीं हम लोगों को कुछ नहीं होगा। प्रधानमंत्री भी तो आके ये बोल रहे हैं कि जितने बार की हम लोग सब लड़ेंगे तो हम जीत जाएँगे। जीतना क्या इसे कहते हैं कि अभी सत्रह हज़ार लोग इन्फेक्टेड हैं, कुछ लोग शायद पाँच सौ के करीब मर भी गए। क्या ये जीत है? जीत ये नहीं है। फिर भी हम एक पॉजिटिव आउटलुक लेकर चलते हैं। ऐसी बातें जब भी होती हैं तो हम ढाढ़स बना, बढ़ाने के लिए देश का कि नहीं सब कुछ बर्बाद नहीं हुआ है, देयर इज़ अ लीडरशिप जो तुम्हारा केयर करेगा, उसका हम हर तरह से जो है हम आपका ध्यान रखने के लिए प्रतिबद्ध हैं। रवीश चाहता है कि लीडरशिप आए, पूरा कैबिनेट मीटिंग करे और बोले कि अब तो बर्बाद हो गए हम लोग, अब जो है बैठ के रोया जाए और पूरा देश जो है विलाप करे। रवीश का थॉट प्रोसेस ये है। और बोलते बोलते अब वही है ना कि चमड़ा का मुंह है, कुछ भी बोल देना है कि करोड़ों बेरोजगारी और भूखमरी के कगार पे पहुंच गए। कहाँ करोड़ों पहुंच गए हैं भूखमरी के कगार पे? आरएसएस का संगठन है सेवा भारती, पता कर लो कि दो लाख वॉलेंटियर्स मोबिलाइज किए हुए भारत के हर हिस्से में। आप फ़ोन कीजिएगा और उस इलाके का आदमी आप तक खाना पहुंचा देगा। आप पुलिस को फ़ोन कीजिए और पुलिस राशन लेके घर पे जा रही है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सौ प्रतिशत जो है ये काम पूरी तरह से हो रहा है, लेकिन हाँ मैं ये ज़रूर कहूँगा कि ऐसा नहीं है कि सरकार कोताही बरत रही है या पुलिस इसमें ढंग से इन्वॉल्व नहीं या मदद नहीं कर रही। नहीं, जहाँ तक हो सकता है, जिस तरह की इकोनॉमी हमारी है, जिस तरह की लीडरशिप हमारी है, पूरा प्रयत्न किया जा रहा है कि कोई भी कम से कम भूखा तो ना मरे। बेरोजगारी है और कुछ लोगों को निकाला भी जा रहा है, ये भी मैंने सुना है और इसमें कोई दो राय नहीं है और इसे डिफेंड नहीं करूँगा क्योंकि सीधी सी बात है, जो छोटे मोटे उद्योग वाले हैं उनके उद्योग पे दो महीने में काफ़ी असर पड़ता है और वो जो है या तो टेम्परली ले आउट कर देंगे, लोगों को जाने बोलेंगे या फिर उनकी सैलरी रोकेंगे। जब तक सरकार जो इकोनॉमिक स्टिमुलस पैकेज नहीं देती है कि जितने भी रोजगार में लोग थे सबको उनकी सैलरी दे दी जाएगी या इस तरह की कोई मदद, जाहिर सी बात है कि मैं आर्थिक मामलों का जानकार नहीं हूँ, जो भी जानकार हैं वो इस तरह की बात बेहतर बता पाएंगे कि इसमें कितना पैसा देना चाहिए, किस तरह से व्यवस्था होनी चाहिए कि इन लोगों के रोजगार पे संकट ना पैदा। ये बात मैं मानता हूँ, लेकिन मैं ये बात नहीं मान सकता कि करोड़ों लोग भूखमरी के कगार पर हैं, ऐसा नहीं है। अभी तक एक भी न्यूज़ मैंने तो नहीं पढ़ी है कि भूख के कारण कोई मर गया भारत में। भूख के कारण कोई नहीं मरा है। भूख के कारण कोई छटपटा रहा हो तो वहाँ तक पहुँच गई है मदद, ये मैंने कई बार पढ़ा है। एक खबर फर्जी चली थी कि भूख के कारण एक माँ ने अपने पांच बच्चों को फेंक दिया था, NDTV ने भी शायद चलाया था, वो खबर झूठी निकली थी। वो घर में कुछ पति पत्नी का झगड़ा था, उस गुस्से के कारण उसने जो है जाके फेंका। ठीक है, अब उसके बाद जो है फिर रवीश एक प्रपंच जो बार बार बोले जा रहा है, कई दिनों से बोल रहा है कि जनवरी फरवरी आधे मार्च तक कुछ काम नहीं किया है इन देशों ने, और उसमें भारत को भी ये बार बार लपेट लेता है कई बार, जबकि ऐसा बिल्कुल ही विशुद्ध झूठ है। ये बात आप यूरोप और अमेरिका पे लागू कर सकते हैं, भारत पे कर ही नहीं सकते। भारत में 30 या 31 जनवरी को पहला केस आता है, वो भी शायद वुहान में दो हमारे स्टूडेंट थे, उनको इवैक्यूएट करके लाया गया था, उनको था। उसके बाद फरवरी के पहले सप्ताह से एयरपोर्ट पे थर्मल स्कैनिंग जो है चालू हो गई थी, लोगों से उनका आने जाने का डेटा लिया जाने लगा था कि आप विदेश से होकर आए हैं कि नहीं। मार्च आते आते जब 100 केस पहुंचते हैं, शायद 15 मार्च को हमारे यहाँ 100 केस पहुंचता है, तब तक भारत अच्छी खासी स्थिति में था, काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया गया था। उसके बाद जनता कर्फ्यू का कॉन्सेप्ट आता है, फिर लॉकडाउन लग जाता है, और उसके बाद फिर तबलीगी जमात वाला इवेंट आता है। अभी भी जैसा कि मैं दो दिनों से आप लोगों के साथ ग्राफ शेयर कर रहा हूं कि वैश्विक परिदृश्य में हर देश में जहां पे 100 मामले जिस दिन हुए हैं उस दिन से 35वें 36वें दिन तक अगर परफॉर्मेंस देखा जाए कि वहाँ पे ग्रोथ रेट क्या रही है कोरोना पॉजिटिव लोगों की, भारत से बेहतर प्रदर्शन सिर्फ चार देशों ने किया, चार या पांच देशों ने, South Korea, Japan, Israel, Ireland, बस। इससे बढ़िया और इससे बढ़िया और किसी ने नहीं किया हर जगह पे इतनों इतने दिनों में, जबकि इन सारे देशों में चाइना को छोड़ के भारत की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। भारत सबसे बड़ा अराजक देश है। अराजक मतलब डिसिप्लिन नेशन नहीं है हम लोग, हम लोग केओटिक नेशन है। वही हमारा, हमारी प्रवृत्ति रही है, वही वही प्राकृतिक हमारा मतलब बिहेवियर है, उसी तरह से हम लोग फाइन ट्यून्ड हैं, उसी तरह से चलता है हमारा अराजकता से ही, तो हम लोग अभी तक वैसे ही चल रहे हैं। बावजूद इसके अगर अट्ठारह हज़ार पे आप पहुँचे हैं छत्तीसवें सैंतीसवें दिन सौवें केस से, तो इसका मतलब है कि सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है और वो डेटा दिखाता है। रवीश के कहने से ये साबित नहीं हो जाएगा कि कुछ नहीं हो रहा है, हम लोग सो रहे थे। और तब रवीश बोलता है कि जवाबदेही के सवालों को भटकाया जा रहा है तबलीगी जमात या चीन को इसमें खींचकर। नहीं, जवाबदेही का सवाल यही है कि जनता में, हमारे ही देश में कुछ लोग ऐसे हैं जो इस तरह की महामारी के बावजूद अभी भी अपनी सूचनाएँ, जानकारियाँ छुपा रहे हैं। अभी भी मस्जिदों से लोग जो है छुपे हुए पाए जा रहे हैं, वो तबलीगी जमात से। तो इसलिए उनके बारे में रिपोर्ट करना सांप्रदायिकता नहीं है, वो बेसिक रिपोर्टिंग है। वो बेसिक बात है कि ये तथ्य है, इसकी रिपोर्टिंग होगी और आम आदमी को जानने का हक है कि कहाँ से हो रहा है, क्यों फैल रहा है। रवीश खुद बोल रहा है कि प्रधानमंत्री को आके बोलना चाहिए। न्यूयॉर्क के मेयर तो हर दिन बता रहे हैं कि कुओमो के बारे में बोल रहा था रवीश, काफ़ी दिनों तक लिखता रहा पिछले सप्ताह तक, कि वो आके बताते हैं कि पारदर्शिता की बात हो रही है कि हमारे पास बेड नहीं फलाना का भारत में ऐसा नहीं हो रहा है। भारत में जब बताया जा रहा है कि मुख्य कारण क्या है, ऐसे लोगों से दूर रहो, जब एक जागरूकता बन रही है, तब आप तो उसे जो है सांप्रदायिक बोला जा रहा है। ये, ये तो वैचारिक दोगलापन है भाई कि जब हम बता रहे हैं, जब इंफॉर्मेशन एक्चुअल में दे रहे हैं, तो तुम बोल रहे हो कि नहीं ये तो जवाबदेही से बचने के, कौन सी जवाबदेही से बचने के लिए बात हो रही? मेरी तो समझ में मतलब आ ही नहीं रहा है कि किस जवाबदेही से। सरकार अपने स्तर से हर कार्य कर रही है। सरकार ने इसको कंटेन करने में बहुत अच्छी सफलता पाई है, जिस तरह का हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा है, और उसको भी डिस्क्रेडिट कर दो, तुम हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर और इकोनॉमिक कंडीशन छोड़ दो, फिर भी हम विश्व में अगर इसको कंटेन करने में पांचवें नंबर पे हैं, सबसे बेहतर परफॉर्मेंस देने में, तो बहुत बड़ी बात है। न्यूयॉर्क से, इटली से, स्पेन से, हर जगह से जहां स्वास्थ्य व्यवस्था गजब की है, जब तक आप लगभग मरणासन्न स्थिति में नहीं पहुंच जाते, एकदम ही सीवियर सिम्टम्स नहीं हो जाते, आपको नहीं एडमिट किया जा रहा है। और भारत में तो खड़े हैं लोग सड़कों पे और बोल रहे हैं कि हाँ हमें कोरोना पॉजिटिव, हमें भीतर नहीं। इक्की दुक्की ऐसी खबरें हैं। अहमदाबाद की खबर रवीश ने ही अपने प्रोग्राम में चलाई कि कुछ लोगों को आया कि कोरोना पॉजिटिव हैं आप, और वो आ, सड़क पे खड़े थे, वो तीन बजे आ गए थे और सुबह में खड़े थे, उन्हें एडमिट नहीं किया जा रहा था, बाद में कर लिया गया। हो सकता है कि हॉस्पिटल की अपनी मजबूरी रही हो, नहीं हो उतने बेड, क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ नहीं हो, उसके लिए अरेंजमेंट्स किए जा रहे हैं। ये पक्ष कोई नहीं दिखाना चाहता, सबको ये दिखाना है गुजरात है, बीजेपी की सरकार है, वहां जो है नहीं हो रहा है तो उसको चला देंगे। इंदौर की बात कर दी जाएगी कि एक डॉक्टर थे, उनके हस्बैंड को हो गया। देखिए, मैं इस बात से इनकार नहीं कर रहा हूं कि इस तरह की आ, मतलब लैप्सेस नहीं है, नहीं, सौ प्रतिशत हम परफेक्ट नहीं हैं, ना कभी होंगे, कोई नहीं हो सकता है।
तो भारत भी नहीं है। और इस तरह की खबरें आए तो उसको इस तरह से नहीं दिखाना चाहिए कि ये जो है सामान्य उदाहरण हो गया है और हर राज्य में हर जगह यही हो रहा है कि कोरोना पॉजिटिव आदमी हॉस्पिटल के बाहर लाइन लगाए खड़ा है। ऐसा नहीं है। ये छिटपुट अपवाद स्वरूप एक दो जगहों से ऐसी खबरें आएंगी, इसको भी दिखाना आवश्यक है, लेकिन आप किस तरह से प्रेजेंट कर रहे हैं, ट्रीटमेंट ऑफ द स्टोरी क्या है आपकी, क्या आप उससे सरकार को नीचा दिखाना चाह रहे हैं, क्या आप उसके ज़रिए सरकार को घेरना चाह रहे हैं, क्या आप उसको एग्जाम्पल की तरह दिखाना चाह रहे हैं कि देखो सरकार तो एकदम लचर है, वहाँ तो कुछ हो ही नहीं रहा है। या फिर आपकी मंशा सिर्फ ये कहना है कि देखिए हमारे यहाँ ठीक है, हम टेस्ट भी कर रहे हैं, हमारे यहाँ संदिग्ध कम है, हॉस्पिटल भी अपने अपने स्तर से काम कर रहा है, प्रशासन लगा हुआ है, फिर भी कुछ जगहों पे ऐसा भी हो रहा है जिस पे सरकार को ध्यान देने की ज़रूरत है। ये एक तरीका है कि महामारी के समय में आप पॉजिटिवली किसी स्टोरी को कैसे दिखाते हैं। वही है कि अनुभव हो आपके पास, शब्द हो, और अगर आप बकैत कुमार की तरह धूर्त हो तो आप हर स्टोरी को एक एंगल देके चला सकते हैं। और फिर आप ये कहकर खेल जाएंगे हम तो जर्नलिस्ट हैं, हमारा काम तो खबरों को चलाना है। अब जो है आगे रवीश जो है उसी में बोलता है कि पूरी दुनिया में इस तरह, क्योंकि भारत ने कभी कुछ बोला ही नहीं है चीन को लेके, तो उसके पास कुछ दिखाने के लिए था ही नहीं। भारत का कोई कोई मंत्री नहीं बोला है कुछ उस तरह से नेगेटिव तो था नहीं, तो रवीश ने ये स्वीकारा है। और ये कमाल की बात है कि रवीश ने स्वीकारा कि भारत चीन का विरोध प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से नहीं कर रहा है, कहीं नहीं कर रहा है जिस तरह से दुनिया के बाकी देश कर रहे हैं। तो फिर ये प्राइम टाइम था किसके लिए? हिंदी में प्राइम टाइम किया जा रहा है, उसमें तुम पूरा माहौल जो है बना देते हो कि जवाबदेही से हटने के लिए, अपने लैप्सेस पे, अपने खामियों पे पर्दा डालने के लिए सरकार जो है तबलीगी जमात या चीन जैसे दुश्मन क्रिएट कर रही है। ऐसा जो है इसलिए हो रहा है क्योंकि ये हर तरह से चूक गए हैं। जनवरी, फरवरी और आधे मार्च तक सोते रहे, देश का नाम नहीं लिया जा रहा। तब तक तुम्हारे व्यूअर्स जो हैं, जो कि मूर्ख हैं, वहां तक तो पहुंच जाती है ना ये बात कि भारत सोया हुआ था, और उनके दिमाग में तुम हर दिन ये बताकर कि टेस्ट हो ही नहीं रहे जिस गति से होने चाहिए। किस गति से होने चाहिए टेस्ट? रवीश जो है कभी आर्थिक मामलों का जानकार बन जाता है, कभी कोरोना महामारी एक्सपर्ट बन जाता है, कभी रेलवे मामलों का जानकार, कभी कुछ का। तो रवीश ये क्यों नहीं बताता है कि टेस्ट का परसेंटेज कितना होना चाहिए?
रवीश हर दिन इस बात पर क्यों गेम खेल जाता है कि जितने होने चाहिए उतने नहीं हो रहे? वो नंबर क्या है रवीश, और उस नंबर तक पहुंचने के पीछे तुम्हारी लॉजिक क्या है? तो रवीश वो लॉजिक एक्सप्लेन नहीं कर पाएगा, इसलिए वो हमेशा इसी बात पे खेलता रहता है कि जितने होने चाहिए उतना नहीं हो रहा है। अब इस बात पे मैंने कल भी बोला था, आज दोबारा आपको बता रहा हूं कि टेस्ट जो है हर उस व्यक्ति का नहीं हो सकता जो हॉस्पिटल पहुंच जा रहा है। ये कोई भी देश में नहीं हो रहा है। ये इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि टेस्टिंग किट्स का मैन्युफैक्चरिंग उस स्पीड से नहीं हो रहा है। आइडियल स्थिति ये है कि जहां जहां क्लस्टर है वहां पे जाके आप कर लें, लेकिन जब हम जानते हैं कि रियलिटी क्या है हमारे देश की या किसी भी देश के व्यवस्थाओं की, चूंकि ये महामारी बन चुकी है, ये फैल तेजी से रही है, तो हमें प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा, प्राथमिकताएं तय करनी पड़ेंगी कि हम सबसे पहले किसको टेस्ट करें। तो उसमें देखा जाता है कि संक्रमण का लक्षण किस किस में है, बुखार किसको है, कफ किसको है। उसके बाद और सवाल पूछे जाते हैं डॉक्टरों के द्वारा, तब जो तय किया जाता है कि हाँ इसका किया जाना चाहिए, और तब टेस्ट होता है। उसके बाद उनका टेस्ट होता है जो किसी पॉजिटिव के संपर्क में आए हैं। उसी तरह फिर जब आपके पास इतने दिनों से है ना भारत में, भाई 30 जनवरी को पहला केस आया था और आज 21 अप्रैल है, तो फरवरी के 29 दिन हो गए, मार्च के 31 दिन हो गए, 60 दिन उधर हो गया, अप्रैल का 21 दिन, इक्यासी दिनों में हमारे पास इतना डेटा आ गया है कि हमें पता चल जाए, और ये रैंडम डेटा है, हर स्टेट से है, हर जगह से है, तो हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि हम कितना टेस्ट कर रहे हैं, उसमें कितना परसेंटेज पॉजिटिव आ रहा है। उससे तय हो जाता है कि हमें जो है कहाँ कहाँ टेस्ट करना चाहिए, किस स्थिति में करना चाहिए। उसके इतर क्या ऐसी खबरें हैं कि कहीं आदमी कोई मर गया है और उसमें इस तरह के लक्षण थे, उसकी टेस्टिंग नहीं हुई, ऐसी कोई खबर नहीं है। तो उस आधार पर भी कि जितना आ रहा है और जितने का टेस्ट हो रहा है उसमें परसेंटेज ऑफ पॉजिटिव केसेस कितने हैं, उस आधार पर भी भारत टेस्टिंग करने में भी दुनिया के अग्रणी देशों में शामिल है। इसलिए ये फर्जीवाड़ा जो है, इसको इसको मैं डेटा के हिसाब से कोशिश करूंगा कि और आपको एक्सप्लेन कर सकूं एक एक कंप्लीटली अलग वीडियो में। अभी मैं इतना ही बताना चाह रहा हूं आप लोगों को, मतलब सही बात जो है, ताकि आप लोग पैनिक ना करें, ये बताना चाह रहा हूं कि डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसा कोई आदमी भारत में नहीं मरा है जिसकी टेस्टिंग नहीं हुई थी, उसको इग्नोर किया गया और वो मर गया कोरोना के कारण, ऐसा अभी तक एक भी नहीं आया। जो भी कल ही एक एक दिल्ली की बच्ची थी, वो अपनी माँ के साथ उसने वीडियो बनाया कि उसके फादर को फोर्टिस ने रेफ़र कर दिया लोकनायक जयप्रकाश LNJP hospital में, और वहाँ पे जो है उनको भूखा रखा गया, उनका ब्लड शुगर का और लेवल जो है बढ़ गया, और उसने अपील की और उस पर तुरंत ये वीडियो जो ही वायरल हुआ, तुरंत एक्शन में आए लोग, उनको शिफ्ट किया गया क्वारंटाइन सेंटर में और उसने आगे वीडियो आके बनाया और धन्यवाद किया कि सरकार ने जो एक्शन लिया। तो हम ठीक है, जैसा कि मैंने पहले कहा कि लैप्सेज हैं, कहीं हो सकता है कि किसी किसी का ना हो, सिचुएशन एग्रीवेट कर रहा हो, लेकिन फाइनली ऐसा एक भी केस नहीं आया कि कोई मर गया हो और उसको अटेंड ना किया गया। तो जो भी आपको कह रहा है कि टेस्ट नहीं किए जा रहे हैं एनफ, फर्जी बात है। टेस्ट हो रहे हैं, एनफ हो रहे हैं, इक्का दुक्का अगर कहीं कोई छूट रहा है, वो भी छूटने के बाद जब वो हल्ला करता है तो उसका भी टेस्ट हो जाता है। आपको हमेशा याद रखना चाहिए कि 130 करोड़ लोगों का ये देश है, यहाँ पे पॉसिबल नहीं है कि कोई ये कह दे कि जितने लोग हॉस्पिटल में पहुँच जाए सबकी टेस्टिंग हो जाए। हम लोग वो देश हैं जहाँ मेरा एक डॉक्टर मित्र बता रहा था कि एक ऐसे ही आ गया, बोला उसको कि सर थायराइड का चेक कर दीजिए। तो उसको बोलता है क्यों है, लक्षण है कोई? तो बोलता है कि नहीं नहीं सरकारी हॉस्पिटल है, इधर से गुजर रहे थे, सोचे करवा लें चेक। हम वैसे देश में, आप सोचिए कि अगर सरकार कह दे कि फ्री हो गया और आप आकर करवा सकते हैं टेस्ट, तो हॉस्पिटल्स की क्या हालत होगी। कुछ लोग चाहते हैं कि अराजकता फैले, कुछ भी ऐसा हो कि गृह युद्ध जैसी स्थिति बने, लोग लोग को मारने लगे, हिंसक हो जाए, और तब सत्ता जो थोड़ी डिस्टेबलाइज होगी, तब उनके मतलब के लोग जो है सत्ता में पहुंचेंगे। तो इस कारण से ऐसी खबरों को इस तरह के जहर में डीप फ्राई करके जो है बांटा जाता है। इन सब से आप बचिए। और रवि जो है इस, इस खबर के मतलब इस वाले हिस्से में अंत में आईटी सेल को भी खींच लाते हैं और वो बोल देते हैं कि महामारी पहले भी होती थी, लेकिन आईटी सेल के टाइम में झूठ का स्केल बड़ा हो गया है। ये बात रवीश ने क्यों बोला मुझे पता नहीं चला, पता नहीं आईटी सेल कुछ होता है ना कि किसी किसी फ़ोन में होता है, आप टाइप करते हैं तो आप, आप कुछ चीज़ें प्री बिल्ट रहती है, बाय डिफ़ॉल्ट रहती है, कुछ शब्द आप लिखेंगे तो वो अपने आप जो है वो वहाँ पे पहुँच जाएगा। ओ एम डब्ल्यू लिखेंगे तो ऑन माय वे वो टाइप हो जाएगा। तो उसी तरह रवीश ने कुछ ऐसा फीड कर दिया अपने फ़ोन में कि कुछ वो छींकता खांसता भी है तो उसमें आईटी सेल आ जाता है। इसमें आईटी सेल कहाँ से आ गया मुझे समझ में नहीं। उसी से दो मिनट पहले तुमने बोला कि भारत सरकार ने कहीं कुछ नहीं चाइना को ब्लेम किया है, तुमने ये भी स्वीकारा। आगे जो है रवीश स्वीकारता है कि रफ्तार जो है कम हो गई है फैलने की, भारत ठीक काम कर रहा है, ये भी मतलब आ, पता नहीं सूरज जो है पश्चिम पश्चिम से या कहीं और से उगा होगा, ये भी स्वीकार रहा है। और फिर आईटी सेल को क्यों क्यों खींच रहा है कि झूठ के फैलने का रफ्तार ज़्यादा है? झूठ कहाँ फैल रहा है, क्या झूठ फैल रहा है इस देश में?
क्या झूठ फैल रहा है? क्या ये झूठ है कि चीन में वायरस की शुरुआत हुई, वो रिस्पॉन्सिबल है? नहीं। क्या ये झूठ है कि तबलीगी जमात ने यहाँ पे लगभग थर्टी परसेंट केसेस नहीं कंट्रीब्यूट किए हैं? किए हैं। क्या ये झूठ है कि तबलीगी जो अभी भी थूकते हुए पाए जा रहे हैं? नहीं, ये सत्य है। क्या तरबूज चाकू थूक डालकर नहीं काटा जा रहा है, फलों पे थूक लगाकर आदमी नहीं बेच रहा है? ये सारी बातें झूठ नहीं है। और इसको तुम हर बात को मुसलमानों को शील्ड करने के लिए जो थूक रहे हैं, जो मस्जिदों में अभी भी छुपे हुए बैठे हैं, अभी भी मैं बोल रहा हूं, आज के भी डेट में मस्जिद से निकल रहा है छुपा हुआ मुसलमान, उन लोगों को अगर रिपोर्ट किया जाए तो उसमें फिर आईटी सेल को तुम ले आओगे। इसमें आईटी सेल कहाँ पे है भाई? उसके बाद रवीश जो है जिस जिस झूठ के स्केल की बात कर रहा हूँ, रवीश ने जो बात नहीं की चीन के बारे में, रवीश अपने इसी सेगमेंट के इसी के एक हिस्से में बात कर रहे हैं कि भारत में भी बावन रिपोर्टर को ये हो गया, और साथ ही एक रिपोर्टर एबीपी माजा का था, उसने कुछ गलत इन्फॉर्मेशन जो है प्रचारित कर दिया था अपने चैनल के ज़रिए, तो उसको शायद गिरफ्तार कर लिया गया है। उसके बारे में रवीश कह रहा है कि नहीं, अब व्यक्ति की आज़ादी नहीं छीननी चाहिए, गलती कई बार हो जाती है, बाकी टाइम में आईटी सेल हो जाता है वही, या गोदी मीडिया हो जाता है, लेकिन आ, उस रिपोर्टर को गिरफ्तार किया गया तो उस पर रवीश जो है भावुक हो रहे हैं। रवीश भावुक कहाँ नहीं हुए? चीन की बात करते हुए रवीश जी ये नहीं बता पाए कि कैसे चीन ने पाँच सात लोगों के ही मैं नाम लेना चाहूँगा, बाकी तो रैम्पेंट है ये सब चीज़ वहाँ पे। एक ली वेनलियांग डॉक्टर थे जिन्होंने सबसे पहले कोरोना वायरस की बात की थी, उन्हें जो है सात फरवरी को पुलिस ने बुलाया और उन्हें सात फरवरी को तो उनकी मृत्यु हो जाती है। वो जब जनवरी में बताने जाते हैं तो उन्हें साइलेंस कर दिया गया कि तुम किसी को कुछ नहीं बोलोगे, ठीक है। उसके बाद लॉ के एक प्रोफेसर हैं, एक्टिविस्ट हैं, शू जैंगरैन, उन्होंने बोला कि सीसीपी और शी जिनपिंग जो है इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, वो हाउस अरेस्ट में, उसके बाद उनका क्या हुआ किसी को नहीं पता। उसके बाद एक और लॉयर और एक्टिविस्ट हैं शू जियोंग, उन्होंने शी जिनपिंग को बोला था कि उनको इस्तीफा देना दे देना चाहिए, फरवरी पंद्रह से वो जेल में है। उसके बाद एक लॉयर कम सिटीजन जर्नलिस्ट हैं चेन कुशी, वो मिसिंग है, उसने एक सौ से ज़्यादा पोस्ट Twitter और यूट्यूब पे डाले थे वुहान के बारे में और साढ़े सात लाख के लगभग उसके फॉलोअर थे, उसको भी जो है वो गायब कर दिया गया है चीन में। एक ब्लॉगर है फैंग बिन, पुलिस ने उसे बुलाया पहले और बताया कि पैनिक मत बांटो तुम, उसके बाद फरवरी दस को उसे जो है अरेस्ट कर लिया गया। उसके बाद रवीश ने कैसे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को मैनेज किया गया, इस पे नहीं बोला। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन पे भी आप सुन लीजिए कि किस तरह से उन्होंने चाइना की मदद की। चाइना ने ही जो आदमी अभी डब्ल्यू एच ओ का चीफ है उसको वहाँ पहुँचाने में मदद की थी और वुहान हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन वो बन गया डब्ल्यू एच ओ, कई लोग बोलते हैं। 11 जनवरी को उसने लिखा कोई स्पेसिफिक मेजर्स लेने की आवश्यकता नहीं है। 23 जनवरी को बोलता है कि ह्यूमन टू ह्यूमन फैल रहा है कि नहीं, इस पर कोई क्लैरिटी नहीं। 23 जनवरी को, 30 को जो है मतलब ए, आ गया था भारत में वुहान का ही दो, और 23 जनवरी तक ये बोल रहा है कॉन्क्लूसिव एविडेंस नहीं है। चीन के हाथ में मतलब पूरी प्लानिंग दे दी गई कि वो लोग जो फीड करेंगे इन्फॉर्मेशन उसी को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है ट्वीट कर रहा है और उसी के बारे में बता रहा है, और कहीं भी नेमिंग ऑफ द वायरस में जो है चीन का नाम नहीं डाला और ये भी नहीं किया कि अपने डॉक्टर्स की, इंडिपेंडेंट डॉक्टर्स की टीम को चाइना या वुहान में जनवरी में ही भेजा जाए। ताइवान के बारे में बताया जा रहा है कि उन्होंने बहुत पहले भेज दिया था लेटर कि इस पर एक्शन लो, वहाँ पे एक अलग तरह की सिचुएशन डेवलप हो रही है। डब्ल्यू एच ओ ने कुछ नहीं कहा। रवीश ने पूरे प्रोग्राम में बोला कि डब्ल्यू एच ओ को भी जो है एक दुश्मन की तरह बनाया जा रहा है, उसको भी बोल दिया जाएगा। तो इस तरह से न रिपोर्टर्स के गायब होने पे, न चाइना के जो है अलोकतांत्रिक होने के, इन तमाम बातों पे रवीश ने कुछ भी नहीं बोला। और इनफैक्ट उसका टोन ऐसा था कि उसको डिफेंड करते नजर आए। उसके बाद फिर वो पैंडेमिक बनाम इन्फोडेमिक की बात, ये नया शब्द जो है रवीश ने गढ़ा, और वो बोलते हुए एक्सेप्ट किया कि भारत में रफ्तार कम हो गई है फैलने की, रिकवरी का परसेंटेज अच्छा है, लेकिन फिर वही टेस्ट क्यों कम हो रहा है। अब एक लाइन बोलना है ताकि रवीश के चंपक जो है, लंपट चमचे जो है वो, वो पूछ सके ना, सबको पूछेंगे टेस्ट क्यों कम हो रहे हैं, टेस्ट क्यों कम हो रहे हैं, इस तरह की बात। और उसके बाद कुछ एक जगहों की रिपोर्ट दिखाकर कि अभी भी हमारी तैयारी जो है पूरी तरह से नहीं, वो भाई किसी की नहीं है, पूरे दुनिया में किसी की नहीं है। रवीश परफेक्शन खोज रहा है, वो ना तो हो सकता है, ना ही कोई ऐसा एग्जाम्पल है कि किसी देश ने परफेक्टली इसको कंटेन कर लिया, वहाँ है ही नहीं इस तरह की चीज़, ठीक है। और फिर उसके बाद कुछ कुछ खबरें हैं जो रवीश के Facebook पोस्ट पे मिली है, जिस पे चर्चा करने की ज़रूरत मैं नहीं समझता, वही क्योंकि इतना ज़्यादा नेगेटिव आदमी है कि हमारे एक मित्र हैं प्रवीण कुमार झा, उन्होंने लिखा है कि रवीश स्वयं एक राष्ट्रीय आपदा बन गया है, इतना झूठ बांट रहा है, हर तरह के प्रपंच, हर तरह के प्रोपेगेंडा, और ऐसे समय में जब पॉजिटिव स्टोरीज करनी चाहिए और खबरों को एक तरीके से प्रेजेंट करना चाहिए, अगर वो नेगेटिव है तो भी, उस समय भी रवीश जो है इररिस्पेक्टिव ऑफ मतलब कोई बेंचमार्क नहीं ले रहा है कि क्यों हम साउथ कोरिया से भारत का कंपैरिजन करें या जापान से कभी कर दे, कभी ताइवान से कर देता है कि वहाँ तो लॉकडाउन ही नहीं। भाई 130 करोड़ का देश है, ताइवान कर सकता है लॉकडाउन, उसकी पॉपुलेशन कम है। साउथ कोरिया कर सकता है क्योंकि उसकी पॉपुलेशन भी कम है और उसके पास पैसे हैं इतने कि वो हर आदमी को ड्राइव थ्रू में भी चेक कर सकता है। भारत में नहीं हो सकता, ये असंभव है। तो गलत गलत जैसों से फिर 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 सांप्रदायिक उपभोक्ता बन गया है मिडिल क्लास। तबलीगी जमात के बारे में बात करने से उस कोई भी सांप्रदायिक नहीं होता, वो फैक्चुअल रिपोर्टिंग है। इस बात को समझने की कोशिश कीजिए। संख्या जो है भारत में अलग कहानी कह रहे हैं कि भारत में नंबर्स कम है, रवीश जो है अभी भी अलग ढर्रे पे चल रहा है, वो इसको मानने के लिए तैयार नहीं, उसको अभी भी लग रहा है कि कुछ ना कुछ हेर फेर है। चाइना वाली संख्या जो है ये मान रहा है, जबकि चाइना ने वुहान में एक रात में 50 परसेंट, ये एक सप्ताह पहले की खबर है, एक रात में 50 प्रतिशत पॉजिटिव खबर को बूस्ट कर दिया कि नहीं नहीं पहले जो हमसे गलती हो गई थी, ये इतने लोग जो है कोरोना पॉजिटिव। ये चाइना की अभी की रिसेंट खबर मैं बता रहा हूँ, एक सप्ताह पहले की। उसको क्लीन चिट दे रहा है, उसको पूरी तरह से उसका प्रवक्ता उनके स्पोक्स पर्सन बन के डिफेंड कर रहा है। और भारत का जो आंकड़ा है, अपने देश का आंकड़ा, मतलब चीन और भारत में कंपेयर करना पड़ेगा तो कम से कम हम लोग, चाहे जितना तुम फासिस्ट कर लो, तमाम तरह की चीज, फिर भी लोकतांत्रिक तो ज़्यादा है ना उससे। इंफॉर्मेशन कोई कंटेन करेगा फिर भी भारत में तो कहीं ना कहीं से आ ही जाएगा। तुम लोग तो लगे हुए ही रहते हो मीडिया का एक हिस्सा, फिर भी नहीं आ रहा है। उसके बाद जो लोग विदेशों से आ रहे हैं उनसे अगर हम पहले पूछ लेते, पाँच छः लाख लोग जो आए हैं, भाई पूछा गया था, उन सबको पूछा गया, उन सबके घरों पे आपने, वही है ना कि रवीश जो है शायद क्वारंटाइन में <laughs> दिमाग को भी क्वारंटाइन कर दिया, अपने बॉडी से निकाल के कहीं अलग रख दिया रैक वैक पे क्वारंटाइन में दिमाग को, कि आ, वो ये नहीं देख पा रहा है खबरें कि लोगों के घर के ऊपर जो है पोस्टर्स चिपकाए जा रहे थे कि ये आदमी विदेश से लौटा है, ये होम क्वारंटाइन में। सारे लोगों को विदेश मंत्रालय ने, इंफॉर्मेशन ब्यूरो ने, आईबी ने, सबने पहुंचाया, वहाँ तक खबर लोकल अथॉरिटीज़ को दी कि ये ये लोग विदेश गए थे, इनके घर पे चिपकाओ, इनको होम क्वारंटाइन करो। इतने प्रिकॉशंस लिए हैं भारत ने। इस कारण आज के डेट में जहाँ 36 दिनों में यूएस में 4 लाख है, स्पेन में 2.5 लाख है, इस तरह का के नंबर्स हैं, अप्रॉक्स नंबर्स मैं बोल रहा हूँ, बाकी आप ग्राफ में देख पाएंगे।
भारत में अभी भी अठारह हज़ार है, हज़ार, लाख नहीं, हज़ार। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और अब हमारा एक्सपोनेंशियल रेट जो होता है, दैनिक वृद्धि दर जो है, वो एक दशमलव शून्य सात पे आ गई है। एक दशमलव एक से नीचे बहुत अच्छा माना जाता है। इसका मतलब है कि आप नियंत्रण में हैं, आपके यहाँ जो है ये धीरे धीरे कम होता जा रहा है। उसके बाद फिर वही है कि थाली पीटने से सब सही हो जाएगा क्या? थाली पीटने से किसी ने नहीं कहा कि सब सही हो जाएगा। थाली पीटना एक जेस्चर था कि सब लोग सामूहिक रूप से डॉक्टरों का, सफाई कर्मचारियों का, हेल्थ वर्कर्स का, पुलिस के कर्मचारियों का, तमाम फ्रंटलाइन वर्कर्स का धन्यवाद ज्ञापन कर रहे हैं। उससे अगर तुम्हें लगा हो रवीश की इकॉनमी उससे सुधर जाती है थाली पीटने से, तो तुम्हें किसी ने मूर्ख बनाया, गलत जानकारी आपको दे दी। ऐसा किसी का मंशा नहीं था। आपको प्राइम मिनिस्टर का जो है स्पीच जो है एक बार फिर से सुन लेना चाहिए था। और 20 अप्रैल को एक खबर के बारे में रवीश जो है बोल रहे हैं कि उन्हें गालियाँ पड़ती हैं और ये साधुओं की जो मॉब लिंचिंग हुई उसके ऊपर बोलते हुए उन्होंने काफ़ी हालांकि बैलेंस्ड व्यू रखा है और बोला है कि किसी भी तरह की लिंचिंग जो है हिंसक है। <clears throat> ये बात अलग है पूरी तरह से कि यही रवीश जो है बाकी किसी की लिंचिंग होती है तो उस पर डेडिकेटेड शो जो है तीन चार दिन तक बनाते हैं, इस पर नहीं बना पाए और इसका जिक्र वो कहीं नहीं कर पाते हैं उस तरह से मुखर होके नहीं। लेकिन हाँ, ये ज़रूर बोलते हैं कि लोगों ने उन्हें गालियाँ दी कि तुम इस पर क्यों नहीं बोले, और बोलते बोलते गालियों को बोल गए कि ये भी एक तरह की मॉब लिंचिंग है। आप सोचिए कि मॉब लिंचिंग कितनी भयावह चीज़ है और मैं आज उसका जिक्र नहीं कर रहा हूँ, मैं वो तस्वीर नहीं दिखाना चाहता हूँ आप लोगों को, क्योंकि वो बहुत ही बहुत ही परेशान कर देने वाले तस्वीर है। उस सत्तर साल के बुजुर्ग की, हिंदू था, साधु था, इसलिए उसकी हत्या कर दी। मैं नहीं दिखाने जा रहा हूँ वो तस्वीर। और उसका कंपैरिजन एक प्रिविलेज्ड आदमी जो अपने घर में बैठा हुआ प्राइम टाइम कर रहा है, रिपोर्टरों को रोज दिन परेशान कर रहा है। उस समय जब तेईस पत्रकार, तिरपन पत्रकार जो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, क्योंकि वो बाहर जा रहे थे, लोगों से उनका कांटेक्ट हो रहा था, तब वो अपने रिपोर्टरों को रोज दोहराता है, उसके रिपोर्टर मुझसे बोलते हैं। और ऐसे समय में इस तरह की बात करना कि मुझे लग रहा है कि ये भी मेरी मॉब लिंचिंग हो रही है, चार गाली तुमको दे दी तो मॉब लिंचिंग हो गई।
डेथ थ्रेट्स आते हैं मेरे जैसे लोगों को, जिसको पाँच लाख लोग भी नहीं देखता। मैं रोने लगूं, मैं वो बोल दूं कि ये मॉब लिंचिंग है, नहीं, ये मेरा काम है। जैसे तुम्हारा काम है NDTV पे, पे आके प्रपंच बांटना, उसी तरह मेरा काम है रिपोर्टिंग करना, तुम्हारे प्रपंचों को पकड़ना, तमाम तरह के प्रोपेगेंडा को काउंटर करना, ये मेरा काम है, मेरे काम का हिस्सा है। तो मैं ये नहीं कह सकता कि ये मेरी मॉब लिंचिंग है, नहीं, मॉब लिंचिंग बहुत भयावह शब्द है और उसका इस तरह से सामान्यीकरण जो है नहीं होना चाहिए। खैर, रवीश बकैत है और वो इस तरह की बात कर सकता है, तो उस पर मेरा वश नहीं है। देखते रहिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए अगर आप यूट्यूब पे हैं तो। बहुत बहुत आभार आपका, नमस्कार।